Hello friends, good evening and welcome again to Dhan Mantra channel. दोस्तों, ICICI bank के रिजल्ट आ गए हैं और रिजल्ट जो है वो सुपर डुपर है। पिछले क्वार्टर का भी रिजल्ट सुपर डुपर था और कॉन्जिक्यूटिव इस क्वार्टर में भी बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट पेश किया है ICICI bank ने। देखिए दोस्तों, अभी तक जितने भी बैंकों के रिजल्ट आए हैं, एचडीएफसी बैंक का रिजल्ट देख लें, वो भी बहुत अच्छा आया था। येस बैंक का भी रिजल्ट आया है, वो भी अच्छा आया है। इसके पहले दो पब्लिक सेक्टर बैंकों के रिजल्ट आए थे, बैंक ऑफ महाराष्ट्र का और साउथ इंडियन बैंक का, वो भी रिजल्ट अच्छे आए हैं। तो ओवरऑल मुझे ऐसा लगता है कि मंडे के दिन बैंक निफ्टी में एक ज़बरदस्त तेज़ी आने की संभावना है। देखिए, कई लोग ये कह रहे हैं कि मार्केट अगर सपोर्ट किया कि नहीं। देखिए, स्प्रिंग को बहुत देर तक आप दबा नहीं सकते, उसका उछलना तय है। और ऐसा लगता है कि मंडे को बैंक निफ्टी में एक ज़बरदस्त शॉर्ट कवरिंग आनी चाहिए। रिलायंस के भी रिज़ल्ट देखो बहुत अच्छे आए हैं और बैंक निफ्टी में जब ICICI bank के रिज़ल्ट आए अच्छे आ, आते हैं तो जिन बैंकों के रिज़ल्ट अभी नहीं आए, जैसे कोटक बैंक है, एक्सिस बैंक में, उनमें भी एक तेज़ी का माहौल बनता है। तो let us hope कि जो ICICI bank के रिज़ल्ट हैं और रिलायंस बैंक के रिज़ल्ट हैं, ये बैंक निफ्टी और ओवरऑल निफ्टी को मंडे को ऊपर ले जाने में मदद करेंगे। दोस्तों, अब हम एक नज़र डालते हैं ICICI bank के रिज़ल्ट पे। देखिए, जो कोर ऑपरेटिंग प्रॉफिट है कंपनी का, उसमें ईयर ऑन ईयर 25% की बढ़ोतरी हुई है। ये एक बहुत ही ज़बरदस्त फिगर आई है। और जो नेट इंटरेस्ट इनकम है बैंक का, वो वाई ऑन वाई 23% का ग्रोथ दिखाया है। जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, पैट, उसमें वाई ऑन वाई जो है 25% की बढ़ोतरी हुई है और ये अभी छः हज़ार एक सौ चौरानवे करोड़ पे पहुंच गया है। टोटल पीरियड एंड डिपॉजिट जो था वो 10 लाख करोड़ को क्रॉस कर गया है। डोमेस्टिक लोन पोर्टफोलियो जो है ICICI bank का, उसमें 18% की बढ़ोतरी हुई है ईयर ऑन ईयर। और दोस्तों, ICICI bank का पिछले क्वार्टर में जो एनपीए का आंकड़ा था वो एक के नीचे था और वो था 0.99। तब ऐसा लगता था कि इससे नीचे नहीं जाएगा, लेकिन आप ये देखिए इस क्वार्टर में ये जो आंकड़ा है नेट एनपीए का, वो वहाँ से भी घटकर 0.85 पर पहुँच गया है, जो मार्च 31, 2014 के बाद सबसे लोएस्ट फिगर है।
तो सारे कर्मचारी जो हैं ICICI bank को, उनको इस अचीवमेंट के लिए बहुत बहुत बधाइयाँ। देखिए जो प्रोविज़न कवरेज रेशियो है वो भी 79.9 परसेंट है। इसका मतलब जो भी एक्सपेक्टेड बैड लोन्स हैं उनमें से करीब 80 परसेंट की प्रोविजनिंग ऑलरेडी हो चुकी है। तो भविष्य में जैसे जैसे इनके रिकवरीज बढ़ेंगी तो आउट ऑफ those recoveries इसका जो इम्पैक्ट होगा वो ऑपरेटिंग प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट पे पड़ेगा। देखिए कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो है वो 19.79 पे है और जो टीयर वन कैपिटल का एडिक्वेसी रेशियो है वो 18.81 रेशियो है। तो बैंक में आप एक तरह से देखेंगे कैपिटल का जो बेस है वो भी आरबीआई के जो नॉर्म्स हैं उससे काफ़ी ऊपर हैं। दोस्तों जो नेट इंटरेस्ट इनकम है, जैसा कि हमने डिस्कशन किया, वो 23 परसेंट ईयर ऑन ईयर बढ़कर इस समय 12,236 करोड़ का आंकड़ा आया है और जो Q3 में इनका जो नेट इंटरेस्ट मार्जिन है वो 3.96 परसेंट पे पहुंच गया है, जो पिछले क्वार्टर में 3.67 था। और जो फ़ी इनकम जो है वो 19 परसेंट ग्रोथ की है on year on year basis चार हज़ार दो सौ इक्यानवे करोड़ पे। ट्रेजरी इनकम में थोड़ी गिरावट आई है क्योंकि पहले जो ट्रेजरी इनकम थी उनमें एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इनकम भी जुड़ी हुई थी, तो वहाँ पे आपको एक गिरावट का आंकड़ा दिखेगा। प्रोविजनिंग का जो आंकड़ा है वो 27 परसेंट जैसा कि हमने देखा डिक्लाइन हुआ है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, और वो अभी 2007 करोड़ की उन्होंने प्रोविजनिंग करी है इस क्वार्टर में, और पिछले क्वार्टर में लगभग सत्ताईस सौ बयालीस करोड़ की प्रोविजनिंग हुई है। देखिए जो नेट प्रॉफिट का आंकड़ा है बिफोर टैक्स 34 परसेंट का ग्रोथ आठ हज़ार एक सौ इकतालीस करोड़ पे पहुंच गया है, जो पिछले क्वार्टर में छः हज़ार अठहत्तर करोड़ का था। On a stand alone basis profit after tax grew by 25 percent year on year basis में। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा रिजल्ट है, ऑल राउंड परफॉर्मेंस है। देखिए प्रॉफिट बढ़ रहा है, प्रोविजनिंग कम हो रही है, प्रोविजनिंग कवरेज रेशियो बढ़ रही है, एनपीएस कम हो रहे हैं, ग्रॉस एनपीए कम हो रहे हैं, नेट प्रॉफिट बढ़ रहा है। आपको क्या चाहिए किसी शेयर के परफॉर्मेंस में? तो ऐसा ज़बरदस्त परफॉर्मेंस यस ICICI bank का देखकर लगता है कि मंडे को इसमें एक काफ़ी अच्छी छलांग आनी चाहिए। देखिए दोस्तों थोड़ा सा मंदी का माहौल बाज़ार में चल रहा है, लेकिन ऐसा लगता है कि जो भी बैड न्यूज़, अगर आप डाउ की भी बात लें तो काफ़ी बैड न्यूज़ जो है डाउ में भी आ सक आ, आ गई हैं और जो उनके प्राइस में है वो बिल्डअप हो गया है। तो मंडे को ऐसा लगता है, देखिए ये सारी संभावनाएं हैं कि डाउ में भी तेज़ी आनी चाहिए और इंडियन मार्केट में भी एक शॉर्ट कवरिंग का दौर आना चाहिए और एक बजट रैली आनी चाहिए। धन्यवाद सभी लोगों को, हार्दिक शुभकामनाएं।